हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। लास्ट दो दिनों से मैं फीवर से सफ़र कर रहा हूँ, गले में हल्की खराश है जिसकी वजह से मैं इधर फेस कैम वीडियोस नहीं बना रहा हूँ। और काफ़ी सारे लोग ऐसे होंगे जो अभी फीवर से ग्रसित होंगे और उनमें भी इस तरह की लक्षण या फिर कोरोना के लक्षण देखने को मिल रहे होंगे। तो बीइंग अ आयुर्वेदा कंसल्टेंट मैं आज इस video में बताऊंगा कि कौन-कौन सी ऐसी आयुर्वेदिक मेडिसिन है जो पिछले दो दिनों से मैं ले रहा हूं और इस तरह के लक्षण दिखने पे आप भी घर में ही इन दवाइयों का सेवन करके अपने आप को और पूरे फैमिली को स्वस्थ रख सकते हैं। तो जो लोग covid-19 से सफ़र कर रहे हैं या फिर अगर आप स्वस्थ हैं तो किस तरह से अपना रूटीन लाइफ फॉलो कर सकते हैं, आगे इस video में हम जानने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको कहना चाहूंगा कि आप डेली गर्म पानी से गार्गल करें और हर दूसरे या तीसरे दिन गर्म पानी में आधा चम्मच हल्दी पाउडर यानी कि टर्मेरिक पाउडर मिलाकर अगर आप गार्गल करते हैं तो इससे आप अपने आप को किसी भी तरह के वायरस से बचा सकते हैं। इसके अलावा आप में से ज्यादातर लोग मॉर्निंग में चाय जरूर लेते होंगे, तो ऐसे में अपने आप को स्वस्थ रखने के लिए, अपनी इम्यून स्ट्रांग करने के लिए आप आयुष क्वाथ काढ़ा का सेवन कर सकते हैं। जरूरी नहीं है कि आप ये काढ़ा का सेवन डेली एक से दो बार करें। अगर आप ऑल्टरनेट डेज में या दो दिन पे भी एक बार अगर काढ़ा का सेवन करते हैं तो ये आपके लिए काफी इफेक्टिव होगा, क्योंकि आयुर्वेद और आयुष गाइडलाइंस के अनुसार काढ़ा किसी भी तरह के बैक्टीरियल, वायरल और फ्लू के लिए बहुत ही असरदार होता है। फिलहाल मैं डेली दो बार ये काढ़ा का सेवन कर रहा हूं, लेकिन अगर आपके केस में फीवर आ रही है तो ऐसे में आप त्रिभुवन कीर्ति रस का सेवन दिन में एक एक टैबलेट दो बार या जरूरत पड़ने पर तीन बार भी सेवन कर सकते हैं। हालांकि मुझे पिछले दो तीन दिनों से सिर्फ गले में खराश फील हो रही थी, लेकिन अगर आपके केस में खांसी है, चाहे फिर वो बलगम वाली हो या फिर ड्राई खांसी हो, तो इसके लिए आप हिमालय कॉफलेट का सेवन भी दिन में एक से दो बार कर सकते हैं। इसके अलावा मैंने पिछले दो तीन दिनों में गिलोय रस, तुलसी रस और ये अश्वगंधा का भी सेवन किया है। और मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि इसी का फॉर्मुलेशन कोरोनिल टैबलेट में भी मिलती है। और लास्ट कुछ रिसर्च में ये भी प्रूवन है कि इसका सेवन करने से किसी भी तरह के बैक्टीरियल, वायरल इन्फेक्शन के लिए या फिर वायरल फीवर में भी काफी इफेक्टिव रोल मिलता है। इसके अलावा गले में खराश के लिए मैंने हिमालय सेप्टिलिन का सेवन किया है। इसके अलावा अगर किसी पेशेंट में यूटीआई इन्फेक्शन हो, गले में कोई इन्फेक्शन है या फिर रेगुलर मेडिसिन लेने के बाद भी फीवर डाउन हो जाती है और फिर फीवर लग जा रही है, तो ऐसे में ये सेप्टिलिन बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट देता है। मैंने पिछले एक वीक में रेगुलर अपना ऑक्सीजन लेवल भी चेक किया है और अभी ये बिल्कुल हेल्दी है, जो 96 से 98 रीडिंग्स में मिल रही है। इसके अलावा हार्ट रेट भी बिल्कुल नॉर्मल है। इसके अलावा कुछ मरीज ऐसे भी होंगे जिनके चेस्ट में दर्द हो रहा होगा, चेस्ट में हाई वायरल लोड है, तो इसके लिए आप सीतोपलादी चूर्ण का भी सेवन दिन में एक बार एक चम्मच हनी में मिलाकर कर सकते हैं। हालांकि बेहतर रिजल्ट के लिए मैं आपसे कहना चाहूंगा कि किसी भी दवाइयों का सेवन करने से पहले एक बार अच्छे और क्लासिकल आयुर्वेदा कंसल्टेंट की सलाह जरूर लें। कोविड के किसी भी तरह के लक्षण होने पे रेगुलर अपना चेकअप करें, डॉक्टर की टच में रहें और गवर्नमेंट्स और आईसीएमआर के गाइडलाइंस का फॉलो करें। अब तक आपको इस video में दवाइयों के बारे में पूरी जानकारी मिली होगी, लेकिन अगर आपके फैमिली में किसी मेंबर को कोविड पॉजिटिव है और अगर आप उनको अटेंड करने जाते हैं तो ऐसे में मेरा रिक्वेस्ट है कि आप डबल मास्क का यूज करें। इसके लिए आप पहले एन नाइन्टी फाइव मास्क लगाएं और उसके ऊपर से आप सर्जिकल मास्क, जो अगर आप बल्क में परचेज करते हैं तो आपको एक से डेढ़ रुपए में मिल जाएगी। और जैसे ही आप पेशेंट का केयर करके अटेंड करके निकलते हैं तो वो सर्जिकल मास्क को आप डिकम्पोज कर दें और फिर जब दोबारा मिलने जाएं तो दूसरी सर्जिकल मास्क आप जरूर लगा के जाएं। इसके अलावा कोई भी हेल्थ कॉम्प्लिकेशन महसूस होने पे आप हॉस्पिटल जाकर चेकअप जरूर कराएं। तो उम्मीद करता हूं कि आज की हमारी ये video आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो इस video को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें।